नमस्कार दोस्तों, Knowledge All About के साथ मैं हूं श्रवण पटवा। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ट्रेन टिकट बुक करने के लिए आपको IRCTC का अकाउंट कैसे बनाना होता है। आज के डिजिटल भरी दुनिया में आप घर बैठे किसी भी प्रकार का काम मोबाइल के माध्यम से भी कर सकते हैं, जिसमें ट्रेन टिकट भी शामिल है और ख़ुद को भीड़ भाड़ वाले जगहों से बचा सकते हैं। इसी के साथ आज का वीडियो शुरू करते हैं। मोबाइल और Computer में ब्राउज़र को ओपन करने के बाद गूगल के सर्च बॉक्स में आपको जाकर IRCTC type करना है। उसके बाद आपको IRCTC का साइट सबसे टॉप में दिखाई देगा। उसके नीचे आपको इंडिविजुअल रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक अलर्ट मैसेज शो करेगा, उसे स्क्रॉल करके आप ओके बटन पे क्लिक करके उसे हटा दें। उसके बाद आपको इंडिविजुअल रजिस्ट्रेशन का एक फॉर्म दिखाई देगा, जिसे केयरफुली भरना होता है। इसे आप आसानी से भर लें। यूज़र आईडी बनाने के लिए आपको मिनिमम थ्री कैरेक्टर और थर्टी फाइव कैरेक्टर तक होना चाहिए, जिसमें ओनली लेटर एंड नंबर ही प्रयोग करना है। यूज़र नेम बनाते समय आपको इस तरह का मैसेज डिस्प्ले कर सकता है, तो आप अपने नाम को बड़ा भी लिख सकते हैं। जैसे निक्कू ट्वेंटी नहीं ले रहा है तो निक्कू के आगे और भी कुछ जोड़ देंगे तो ले लेगा। पासवर्ड बनाने के लिए आपका मिनिमम कैरेक्टर आठ और मैक्सिमम पंद्रह होना चाहिए, जिसमें आपका one small letter, one capital letter and numeric digit होना चाहिए। यूज़र आईडी और पासवर्ड बनाने के बाद आपके सामने सिक्योरिटी क्वेश्चन का एक ऑप्शन आएगा। आप यदि कभी अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो इसमें आपका जो आप यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन दिए रहते हैं उसके माध्यम से भी आप अपना पासवर्ड फॉरगेट कर सकते हैं और साथ में उसका आंसर भी सिक्योरिटी क्वेश्चन जो देंगे उसका सिक्योरिटी आंसर भी आपको यहाँ देना है और यहाँ पे लैंग्वेज भी आपको सिलेक्ट करना है।
उसके बाद आपको नेम वाले फील्ड को भरना है। एक चीज़ यहाँ पे इन्फो में दिया हुआ है, please provide your name as per Aadhaar. आपके आधार कार्ड के हिसाब से यहाँ नेम भरना होता है। साथ ही जेंडर, डेट ऑफ बर्थ आपका इसमें इसमें बहुत सारा ऑप्शन आएगा जिसमें से किसी एक को आप सेलेक्ट कर लें। साथ ही marital status, country, email ID जो आपका चालू वर्तमान में चालू ईमेल आईडी हो उसका ही इस्तेमाल करें। मोबाइल नंबर, नेशनलिटी, आपके आधार में जो एड्रेस दिया हुआ है उसी को यहाँ पे फिल करना है। State, city, town, post office, ये सभी डेटा को फिल करने के बाद आपको I am not robot पे क्लिक करना है। उसके बाद रजिस्टर पे क्लिक करना है। ईमेल आईडी वाले फील्ड को भरने के समय आपका ईमेल जो है 10 कैरेक्टर मिनिमम का होना चाहिए और मैक्सिमम 70 कैरेक्टर का होना चाहिए। इसका भी आपको ध्यान देना है कि 10 कैरेक्टर से आपका ईमेल आईडी कम नहीं होना चाहिए। फ्लैट, डोर, ब्लॉक नंबर वाले फील्ड को भरने के समय डॉट का उपयोग ना करें। डॉट का उपयोग करेंगे तो आपको एक मैसेज शो करेगा इस तरह का, तो कृपया डॉट शब्दों का का उपयोग ना करें, नहीं तो आपको इस प्रकार का समस्या आ सकता है। ऊपर वाले फील्ड को भरने के बाद आप यहाँ पे देखिए देख सकते हैं copy residence to office address के लिए यस या नो पे क्लिक करना है। यदि आप नो पे क्लिक करेंगे तो ऑफिस एड्रेस आपको अलग से फिल करना होगा। यदि यस पे क्लिक करेंगे तो आपका नहीं भरना पड़ेगा नीचे वाले ऑप्शन को। तो इस प्रकार अपने हिसाब से नो यस पे क्लिक कर लें। उसके बाद I am not robot पे क्लिक करें। उसके बाद आपको I have read and agree with the term and condition वाले चेक बॉक्स को एक्टिव करना है। एक्टिव करने के बाद रजिस्टर पे क्लिक करना है। रजिस्टर बटन पे क्लिक करने के बाद आपको एक कंफर्मेशन मैसेज दिखाई देगा जिसमें आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दिया होगा। उस उसमें दो ऑप्शन दिखाई देगा, ओके और कैंसिल। ओके पे क्लिक करें। रजिस्टर बटन पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि इंडिविजुअल रजिस्ट्रेशन पे यहाँ रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल का एक ग्रीन कलर में मैसेज डिस्प्ले करेगा।
यहाँ पे आप देख सकते हैं thank you, you have been successful registered का मैसेज दिया होगा। आपका user name registered successful, your user registration confirmation mail has been sent to your registered mail ID, आपका मेल आईडी दिया होगा। उसके बाद click here to log in and activate your account का मैसेज दिया हुआ है। आपके मेल पर एक मेल आईडी गया होगा, उस पर आपको जाकर अकाउंट को एक्टिवेट करना है। Click here to log in and activate your account के पास जो ब्लू कलर में शो कर रहा है उस पर आपको क्लिक here पे क्लिक करना है। आपने जो ईमेल आईडी दिए थे उस ईमेल आईडी पे आपको इस तरह का एक मेल गया होगा। उसमें आप देख सकते हैं कि please click here to log in your account दिया हुआ है, साथ ही your email ID verification code भी दिया हुआ है, जिसकी आपको आगे आने वाली प्रक्रिया पर ज़रूरत पड़ेगी। साथ ही आपको एक मोबाइल पे भी मैसेज आईआरसीटीसी के द्वारा इस प्रकार आया होगा। यह देखिए, आईआरसीटीसी के द्वारा आपको your user registration successful ID is ID आपका दिया होगा, user ID, mobile verification code जितना, इस कोड की भी आगे आने वाली प्रक्रिया में ज़रूरत पड़ेगी। तो आप ईमेल पे जो आपको आया है लॉगिन वाला भाग, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक here to login पे क्लिक करने के बाद आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। यदि इस प्रकार का सॉरी प्लीज़ ट्राई अगेन पे वाला मैसेज यदि डिस्प्ले करता है तो आपको जो है क्लिक here पे क्लिक करना है। उसके बाद भी यदि इस प्रकार का एरर मैसेज शो करता है तो उसके बाद यहाँ पे आपको होम और कॉन्टैक्ट यूज़ दिया हुआ है, वहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक अलर्ट मैसेज शो करेगा, वहाँ पे आपको ओके बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ राइट साइड के राइट हैंड के टॉप साइड में, राइट हैंड के टॉप साइड में आपको चार लाइन लाइन बना हुआ है, इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको लॉगिन का पेज दिखाई देगा, इस पे भी, इस पे जाके आप लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन पे आने के बाद आपको लॉगिन का इंटरफेस दिखाई देगा, यूज़र नेम, पासवर्ड इस टाइप का। इसमें यूज़र नेम जो आपका बनाया है और पासवर्ड जो बनाया है उसको साथ ही यहाँ कैप्चर कोड को डाल के साइन इन पे क्लिक करना है। यदि आपको यहाँ से भी नहीं होता है तो आप बैक जाएं। बैक जाने के बाद आपको गूगल में IRCTC टाइप करना है। उसके बाद आपको IRCTC next generation e ticketing system वाले भाग को क्लिक करना है। उसके बाद आपको आसानी से लॉगिन का पेज दिखाई देगा। सॉरी, आपको टॉप साइड में ही जाकर लॉगिन पेज दिखाई देगा, वहीं पे जाएं और लॉगिन पेज पे क्लिक करें। उसके बाद आपका यूज़र नेम और पासवर्ड जो बनाया है उसको एंटर करना है। उसके बाद आपको mobile and email verification process का एक मैसेज डिस्प्ले करेगा, जिसमें आपका मोबाइल नंबर और उसके नीचे ईमेल आईडी दिया हुआ मिलेगा। यहाँ पे वेरीफाई मोबाइल विथ ओटीपी पे क्लिक करना है और verify email ID with OTP पे क्लिक करना है। मोबाइल पे जो ओटीपी आया है उसको मोबाइल वाले फील्ड पे भरना है और ईमेल पे जो ओटीपी आया है उसको ईमेल वाले फील्ड पे भरना है। दोनों फील्ड में ओटीपी डालने के बाद आपको इस तरह का ग्रीन मैसेज शो करेगा, mobile number verify, email ID verify. Mobile number और ईमेल आईडी में ओटीपी वेरिफिकेशन को करने के बाद आपको फिर से राइट हैंड साइड के टॉप में क्लिक करने के बाद ऊपर में आप देख सकते हैं आपका नाम लॉगआउट का ऑप्शन आएगा। उसमें आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। उसमें आपका प्रोफाइल का भाग दिखाई देगा। माय प्रोफाइल पे क्लिक करें। वहां आप update profile, change password, add modify master list, इस पे क्लिक करके आप अपने प्रोफाइल को अपडेट कर सकते हैं। उसके साथ ही आपको नीचे एक माय प्रोफाइल के नीचे आपको दिखाई देगा माय ट्रांजैक्शन, उसके नीचे लिंक योर आधार दिखाई देगा। लिंक योर आधार पे क्लिक करना है और अपने आधार केवाईसी को कंप्लीट करना है। यहाँ देख सकते हैं name as per आधार, आपका आधार कार्ड के हिसाब से यहाँ नेम भरना है और आधार नंबर या वर्चुअल आईडी यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक ओटीपी आएगा। सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि Aadhaar KYC enter OTP sent on Aadhaar registered mobile number. जो आपके आधार में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी जाने के बाद verify Aadhaar sorry verify OTP पे क्लिक करें। वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपको केवाईसी डिटेल का एक मैसेज डिस्प्ले करेगा, जिसमें आपका आधार नंबर, वर्चुअल आईडी दिया होगा, date of birth, gender, state, colony, pin code, post office, सारा चीज़ आपका आधार से संबंधित केवाईसी दिया होगा। उसको फिल करने के बाद आपको अपडेट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक कंफर्मेशन मैसेज डिस्प्ले करेगा, your Aadhaar verification is successful and KYC detail have been updated, please note register to IRCTC e wallet, Aadhaar verify issues can book up to, इस टाइप का कंफर्मेशन मैसेज दिया होगा। उस पर आपको क्लिक बटन पे प्रेस करना है। ओके बटन पे क्लिक करने के बाद आपको फिर से लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए फिर से आईआरसीटीसी टाइप करें। उसके बाद आईआरसीटीसी नेक्स्ट जनरेशन पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको एक अलर्ट मैसेज शो करेगा, उससे ओके करें। ओके करने के बाद लॉगिन वाले इंटरफेस पे यूज़र नेम और पासवर्ड और कैप्चर कोड डालने के बाद लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद आप फिर से राइट हैंड साइड के कॉर्नर में क्लिक करें। यहाँ से जहाँ जहाँ से आप लॉगिन का इंटरफेस दिखाई देगा आपको, आपका नाम दिखाएगा, लॉगआउट का सेशन दिखाएगा। फिर से आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद my account पे जाना है। My account पे जाने के बाद my profile, my transaction, उसके बाद लिंक your आधार, जहाँ से हम लोग आधार कार्ड अपना लिंक किए थे, लिंक your आधार पे क्लिक करना है, ये देखने के लिए कि, कि आपका आधार लिंक हुआ है या नहीं। तो लिंक your आधार पे क्लिक करें। लिंक your आधार पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि ग्रीन कलर में लिखा हुआ है your Aadhaar has been successfully verified. इस प्रकार आप आईआरसीटीसी के द्वारा ट्रेन टिकट बुक कर सकते हैं। इस प्रकार आपका जो है आईआरसीटी में रजिस्ट्रेशन हो चुका है, जो ट्रेन टिकट कर के लिए ज़रूरी होता है।
मोबाइल के माध्यम से IRCTC का अकाउंट बनाने के लिए आप अपने मोबाइल के ब्राउज़र को ओपन करने के बाद राइट हैंड साइड के टॉप में आप देख सकते हैं कि इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ जो तीन डॉट दिखाई दे रहे हैं उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। मोबाइल का इंटरफेस इस तरह आपको दिखाई देगा। इसमें आपको डेस्कटॉप साइट शो करेगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑफ रहता है। इस इसके चेक बॉक्स को एक्टिव करें। चेक बॉक्स को एक्टिव करने के बाद जो है आपका मोबाइल डेस्कटॉप साइट की तरह हो जाएगा, जिसमें आपका पेज जो है आसानी से ओपन हो पाएगा। जो तरीका मैंने अभी बताया उसे आप प्ले स्टोर से IRCTC rail connect apps download करने के बाद उस पर भी इसी प्रकार दिए गए जानकारी को फिलअप करने के बाद आप ऐप्स ऐप्स पे भी अपना IRCTC का अकाउंट बना सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं एक अलग टॉपिक लेकर अगले दिन। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसा लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching.